Indian Oil क्रिस्विस बोमोरी जाँ अउपर, Indian Oil लोगों को फ्री में देगा पेट्रोल, जाने कमपनी की खास ओपर के बारे में सब कुछ इंडियन ओल फुरी में मिलेगा पेट्रोल जाने क्या है उपफार हलो दोस्तों सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल डीकेट नूजी में ने दिल्ली इस समय पेट्रोल के द्राम 83 रुपय पृति लिटर से भी अधिक है 27 दिसंबर की रेट देखे तो दिल्ली में पेट्रोल 83.71 रुपय पृति लिटर भी कराए अन्य बड़े सेरों में नदर डाले तो कोलकता में पृति लिटर पेट्रोल की कीमत 85.19 रुपय है और मुंबाई में 95.34 रुपय है और चन्नाई में 86.29 रुपय है पेट्रोल की उचे दामों के बीच इंडियन ओफर एक खास ओफर लेकर आई है जिससे आपको आधा लिटर तक फ्री पेट्रोल मिलेगा चुट्टियों के सीजन को वेतर बनाने के लिए कमपनी ने सभी इंडियन ओफर के लिए इंडियन ओफर के तैथ सर्व 40 जूं 10W और 30 900 मिली लिटर पेख खरीजने पर आपको आधा लिटर पेट्रोल मुफ्ट में मिलेगा कब तक उठा सकते हैं इस ओफर का लाब साल 2020 खतम होने वाला है और यह समय छुट्टियों का है इसी का मद्य नजर इंडियन ओईल ने ये खास ओफर पेख किया है ध्यान रहे कि आप 10 लिटर मुफ्ट पेट्रोल वाले इस ओफर का लाब के वल 1 जनवरी 2021 तक ही उठा सकते है इसका मतलब यह कि आज के बाद आके पास 3 दिन का समय बचा है इस ओफर का लाब उठाने के लिए कैसे मिलेगा बेणिफिट ओफर का लाब लेने से पहले आपको एक और बात जाननी चाहिए आप किसी वी पेट्रोल पंप से फ्री पेट्रोल हासित नहीं कर सकते कंपनी न बताए कि ये बेनिफिट चुलिंदा पेट्रोल पंपों से ही लिया जा सकता है इंडियन ओइल ने अपने इस ओपर को क्रिश्मिस बोने जा नाम दिया है बतादे कि तेल कंपनियों को इस तरह के ओपर लेकर आती रहती है अक्सर पेट्रोल खरिदनर पर केश्मिक जैसे ओपर भी आते है कैसे ते होते हैं फ्यूल के दाम जारी करती है आला कि यह जरूरी नहीं कि रोज़ी पेट्रोल बढ़े जैसे कि आज पेट्रोल बढ़ लडिजल के दाम इस तिर ए यह दिजल का रेट आज दिल्ली में डिजल का रेट 73.804 पर बंब्रकरार है इसी तरह कलकता में डिजल 77.45 पर बिकराई वहीं चन्नाई में डीजल 89 पॉंट 21 रुपिय और मुबाई में डीजल 80 पॉंट 91 रुपिया पृति डिटर के इसाथ से भिक रहा है इंडियन ओल किसिस बोनेजा ओफर 2020 को लेकर आपकी क्यार आया हमें कमेंट बोक्स में कमेंट करें अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारी वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और ज्यादा ज्यायर करें फेस्बुक और वाटसप सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाए